साथियों, आज देश में पांच लाख रुपए तक की इनकम पर टैक्स जीरो है। इसका बहुत बड़ा लाभ निम्न मध्यम वर्ग के हमारे आज के नौजवानों को मिल रहा है। इस वर्ष बजट में income tax का जो नया विकल्प दिया गया है वो और भी सरल है और टैक्स पेयर को अनावश्यक तनाव और खर्च से बचाता है। इसी तरह विकास की गति तेज करने के लिए भारत को और ज्यादा इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली बनाने के लिए कॉर्पोरेट टैक्स में ऐतिहासिक कटौती की भी की गई। देश में ही लाखों युवाओं को रोजगार देने वाली मौजूदा कंपनियों के लिए कॉर्पोरेट टैक्स घटाया गया है। देश मैन्युफैक्चरिंग में आत्मनिर्भर बने, इसके लिए नई घरेलू मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों के लिए टैक्स रेट 15% किया गया है। भारत के इक्विटी मार्केट में निवेश बढ़ाने के लिए डिविडेंड डिस्ट्रीब्यूशन टैक्स को भी खत्म किया गया है। जीएसटी से भी दर्जनों टैक्स का जो जाल था वो कम हुआ है और ज्यादातर सामान और सेवाएं, उन सेवाओं में टैक्स की दर भी बहुत कम हुई है। साथियों, आज से 5-6 साल पहले ऐसी स्थिति थी कि अगर income tax कमिश्नर करदाताओं को अगर 3 लाख रुपए तक की रिलीफ देते थे तो उसे ITAT में चैलेंज किया जाता था। इस लिमिट को हमारी सरकार ने 3 लाख से बढ़ाकर अब 50 लाख रुपए कर दिया है। इसी तरह सुप्रीम कोर्ट में वही केस जाते हैं जहां कम से कम 2 करोड़ रुपए के टैक्स अपील का विषय हो। इन प्रयासों से ईज ऑफ डूइंग बिजनेस तो बढ़ा ही है, अनेक संस्थाओं पर विवादित केसों का बोझ भी कम हुआ है।